नमस्ते बच्चों, साईराम। अभी हम हिंदी पढ़ेंगे। तो हमने हिंदी में जो सेकंड चैप्टर है, वो हमने कंप्लीट किया था, hawa mein mahal। क्या है हमारा चैप्टर टू, hawa mein mahal। तो आज हम classwork लिखेंगे। तो आप अपना classwork एक नोट और पेन लेकर बैठिए। बच्चों, classwork लिखने से पहले आ, हम थोड़ा ये स्टोरी देख लेंगे, हमने इसमें क्या पढ़ा था। ठीक है, हम फिर से थोड़ा ये कहानी देख लेंगे। तो ये कहानी अकबर और बीरबल के ऊपर है। और अकबर एक राजा थे और बीरबल उनके एक दरबारी थे, जो कि बहुत ही बुद्धिमान थे और सो बहुत सारे समस्या का हल ऐसे ही आसानी से कर देते थे। तो इस, इसके कारण अकबर जो थे उन्हें बहुत पसंद करते थे। तो अकबर के अन्य दरबारी बीरबल की लोकप्रियता से ईर्ष्या करने के कारण शिकायत करते रहते थे। जो अन्य दरबारी थे वो बीरबल से बहुत ईर्ष्या करते थे और इसके कारण उन्होंने राजा को शिकायत भी कर दी। तो दरबारियों की शिकायत दूर करने के लिए अकबर ने बीरबल की परीक्षा ली। ये जो कहानी है अकबर बीरबल, बीरबल की परीक्षा ली इस कहानी में, ठीक है। उन्होंने बीरबल से एक ऐसा महल तैयार करने के लिए कहा जिसकी नींव आकाश में हो। तो उन्होंने कहा कि आप एक ऐसा महल बनाओ जिसकी नींव आकाश में हो, धरती पर नहीं, ठीक है। इसके लिए बीरबल ने दो महीने का समय लिया। बीरबल पहले सोचने लगे कि हम ये तो असंभव है। उसके बाद वो सोचे ठीक है तो देखते हैं क्या किया जाएगा। फिर वो बोले कि मुझे दो महीना, दो महीने की समय चाहिए। और वो दो महीने में क्या किए, वो बहेलिए के पास गए और बोले कि मुझे कुछ तोते चाहिए। और बहेलिया ने उन्हें बीरबल को कुछ तोते दिए। उसके बाद उन्होंने तोतों को ये सिखाना शुरू किया कि चूना लाओ ईंट लाओ महल बनाओ, चूना लाओ ईंट लाओ महल बनाओ, ठीक है। तो उसके बाद दो महीने के बाद जब वो वापस राजमहल आए तो राजा पूछे कि क्या आपने अपना काम मीन्स कैसे आ, किया जाएगा, सारा तैयारी आपने कर लिया या फिर आप अपना काम भूल गए? तो बीरबल ने कहा कि नहीं जी हुजूर, मैं अपना काम, अपना तैयारी कर लिया और मज़दूर और जो राजगीर हैं सभी को मैंने यहाँ ले आया। आप अगर उन्हें देखना चाहते हैं तो फिर आप मेरे साथ चलिए। तो राजा उनके साथ गए कि देखने के लिए कैसे राजगीर और मज़दूर हैं जो हवा में महल बनाएँगे। तभी उन्होंने तोतों को दिखाया और तोतों, तोते ने तोतों ने बोलना शुरू किया कि हम ईंटा, ईंट लाओ, चूना लाओ, महल बनाओ। ठीक है? सो बादशाह बीरबल की इस बात पर मुस्कुरा दिए। ठीक है? तो वो बोले जैसे ही मीन्स सामान इकट्ठा हो जाएगा तो ये सब महल बना लेंगे। ये बात सुनकर बादशाह मुस्कुरा दिए और सभी दरबारी भी चुप हो गए कि इस प्रकार चतुर, चतुराई देखकर वो भी चुप हो गए। तो बुद्धिमानी और सूझबूझ के कारण बीरबल कठिन से कठिन प्रश्नों के उत्तर तुरंत हल कर देते थे। वो बहुत बुद्धिमान थे और इसके कारण वो कठिन से कठिन प्रश्नों के उत्तर तुरंत हल कर देते थे। तो बच्चों, अभी हम classwork लिखेंगे। तो बच्चों, आप classwork में लिखिए पाठ दो और hawa mein mahal। आप पहले लिखिए hawa mein mahal, ठीक है। यह है पाठ दो, hawa mein mahal। और उसके बाद कुछ नए शब्द हैं जिन्हें हम लिखेंगे, ठीक है। तो आप रोमन नंबर वन लिखिए नए शब्द, और उसके बाद हम लिखेंगे पहला वाला क्या है, दरबारी। आप लिखिए दरबारी। तो दरबारी कौन है? राजा के दरबार में काम करने वाला। राजा के दरबार में काम करने वाला वो है दरबारी।
तो लिख लिया बच्चों, दरबारी राजा के दरबार में काम करने वाला। उसके बाद शीघ्र। सेकंड क्या है? शीघ्र। और शीघ्र का मतलब क्या है? जल्दी। शीघ्र, जल्दी। शीघ्र, जल्दी। लिख लिया बच्चों। उसके बाद बहेलिया। बहेलिया चिड़िया पकड़ने वाला। बहेलिया कौन है? चिड़िया पकड़ने वाला। लिखिए, चिड़िया पकड़ने वाला। बहेलिया चिड़िया पकड़ने वाला। और उसके बाद प्रबंध। चौथा क्या है? प्रबंध। इंतज़ाम। लिख लिया बच्चों, प्रबंध, इंतज़ाम। और उसके बाद असंभव। लिखिए, असंभव, जो हो ना सके। असंभव, जो हो ना सके, जो हो ना सके। सिक्स्थ, निर्माण कार्य। निर्माण कार्य बनाने का काम। निर्माण कार्य बनाने का काम। निर्माण कार्य बनाने का काम। हो गया बच्चों। तो अभी हम नेक्स्ट लिखेंगे प्रारंभ। सेवेंथ वन, आप लिखिए प्रारंभ। प्रारंभ का मतलब है शुरू। प्रारंभ, शुरू। हो गया। उसके बाद एट्थ, लोकप्रियता। लोकप्रियता, लोगों में प्रिय होने का भाव। लोकप्रियता, लोगों में प्रिय होने का भाव।
नाइन्थ वन, बुद्धिमानी। बुद्धिमानी, होशियारी। बुद्धिमानी, होशियारी। और उसके बाद टेंथ, जलन। जलन का मतलब ईर्ष्या। लिखिए जलन, ईर्ष्या, जलन, ईर्ष्या। और उसके बाद लास्ट क्या है? आवश्यकता, ज़रूरत। आवश्यकता, ज़रूरत। तो लिख लिया बच्चों। अभी Roman number two, second Roman. अब देखिए, सही शब्द चुनकर खाली स्थान पूरे कीजिए। सही शब्द चुनकर खाली स्थान पूरे कीजिए। तो क्या क्या शब्द दिया गया है? तोते, समस्या, बीरबल, सिपाही। तोते, समस्या, बीरबल, सिपाही। तो पहला वाला आप देखिए, तो वन फर्स्ट वाला आप लिखिए, बादशाह डैश को बहुत पसंद करते थे। तो हम जो खाली स्थान में क्या लिखेंगे? बीरबल। बादशाह बीरबल को बहुत पसंद करते थे। बादशाह किसे बहुत पसंद करते थे? बीरबल को। तो हम लिखेंगे बादशाह बीरबल को बहुत पसंद करते थे। और सेकंड अब देखिए, बीरबल ने एक डैश से कमरे का दरवाज़ा खुलवाया। तो बीरबल ने किससे कमरे का दरवाज़ा खुलवाया बच्चों? एक सिपाही से। तो आप यहाँ पर लिखिए, बीरबल ने एक सिपाही से कमरे का दरवाज़ा खुलवाया। बीरबल ने एक सिपाही से कमरे का दरवाज़ा खुलवाया।
हो गया। तो पहला वाला, बादशाह बीरबल को बहुत पसंद करते थे। सेकंड, बीरबल ने एक सिपाही से कमरे का दरवाज़ा खुलवाया। थर्ड, दरवाज़ा खुलते ही सारे डैश इधर उधर बैठ गए। कौन इधर उधर बैठ गए? तोते। दरवाज़ा खुलते ही सारे तोते इधर उधर बैठ गए। आप लिख रहे हो? दरवाज़ा खुलते ही सारे तोते इधर उधर बैठ गए। उसके बाद फोर्थ वन, बीरबल अपनी बुद्धिमानी से कठिन से कठिन डैश को भी हल कर देते थे। समस्या, इसका उत्तर क्या है? समस्या। बीरबल अपनी बुद्धिमानी से कठिन से कठिन समस्या को भी हल कर देते थे। तो लिख लिया बच्चों। थर्ड वन क्या है? दरवाज़ा खुलते ही सारे तोते इधर उधर बैठ गए। और चौथा क्या है? बीरबल अपनी बुद्धिमानी से कठिन से कठिन समस्या को भी हल कर देते थे। बीरबल अपनी बुद्धिमानी से कठिन से कठिन समस्या को भी हल कर देते थे। उसके बाद थर्ड रोमन आप लिखिए, रोमन नंबर थ्री। और नीचे दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। नीचे दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। ठीक है, लिख लिया बच्चों। नीचे दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए।
इसे क्या कहते हैं आपको एक शब्द में बताना है। तो पहला वाला देखिए, ईर्ष्या करने वाला। ईर्ष्या करने वाला, ईर्ष्यालु। ईर्ष्या करने वाला, ईर्ष्यालु। उसके बाद सेकंड, जो संभव न हो, जो संभव ना हो, असंभव। जो संभव ना हो, असंभव। जो संभव ना हो, असंभव। थर्ड, दरबार में रहने वाला। तो दरबार में रहने वाला हम क्या बोलते हैं? दरबारी। क्या बोलते हैं? दरबारी। दरबार में रहने वाला दरबारी कहलाता है। फोर्थ, जो लोगों में प्रिय हो, लोकप्रिय। जैसे बीरबल बहुत लोकप्रिय थे। जो लोगों में प्रिय हो, लोकप्रिय। जो लोगों में प्रिय हो, लोकप्रिय। और लास्ट फिफ्थ वन, चिड़िया पकड़ने वाला, बहेलिया। चिड़िया पकड़ने वाला, बहेलिया। चिड़िया पकड़ने वाला, बहेलिया। और उसके बाद रोमन नंबर चार आप देखिए, रोमन नंबर चार आप लिखिए और नीचे दिए शब्दों के बहुवचन लिखिए। नीचे जो शब्द दिया गया है आप उसके बहुवचन लिखिए। तो हेडिंग आपने लिखा, ठीक है, अभी लिखिए। तोता, तोते, तोता, तोते, महीना, महीने। यह है तोता, तोते। उसके बाद महीना, महीने, महीना, महीने। बालिका, बालिकाएं, बालिका, बालिकाएं। तारा, तारे, तारा, तारे। समस्या, समस्याएं, समस्या, समस्याएं। आवश्यकता, आवश्यकताएं, आवश्यकता, आवश्यकताएं।
कमरा, कमरे। कमरा, कमरे। और लास्ट, परीक्षा, परीक्षाएँ। परीक्षा, परीक्षाएँ। तो लिख लिया बच्चों, मैं और एक बार बोलती हूँ, तोता, तोते, महीना, महीने, बालिका, बालिकाएँ, तारा, तारे, समस्या, समस्याएँ, आवश्यकता, आवश्यकताएँ, कमरा, कमरे, परीक्षा, परीक्षाएँ। ये है शब्द और उसके बहुवचन। एक वचन मीन्स एक, जैसे कमरा, एक कमरा, कमरे मीन्स बहुत सारा कमरा, तो उसे बोलेंगे कमरे, ठीक है। एक वचन और बहुवचन हो गया। उसके बाद रोमन नंबर पाँच आप लिखिए और नीचे दिए मुहावरों में दांत शब्द का प्रयोग हुआ है, इसके अर्थ समझकर वाक्य बनाइए, ठीक है। नीचे दिए मुहावरों में दांत शब्द का प्रयोग हुआ है, इसके अर्थ समझकर वाक्य बनाइए। तो पहला वाला ये हमने बुक एक्सरसाइज में भी किया था, क्या आपको याद है बच्चों? तो पहला वाला दांत पीसना, दांत पीसना। तो दांत पीसना का मतलब है बहुत गुस्सा होना, दांत पीसना बहुत गुस्सा होना। और एक वाक्य भी आप लिखिए, पुत्र के वार्षिक परीक्षा में कम अंक आने पर पिता दांत पीसने लगे, मीन्स बहुत गुस्सा हो गए। पुत्र के वार्षिक परीक्षा में कम अंक आने पर पिता दांत पीसने लगे। हो गया। अभी नेक्स्ट, दांत खट्टे करना। दांत खट्टे करना का मतलब बुरी तरह हराना। दांत खट्टे करना, बुरी तरह हराना। और अब वाक्य भी आप लिखिए, रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए। रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए।
रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेज़ों के दांत खट्टे कर दिए। थर्ड क्या है? दांत, दांतों पसीना आना। दांतों पसीना आना का मतलब है बहुत मेहनत करना, बहुत मेहनत करना, ठीक है। तो वाक्य भी आप लिखिए, नौकरी ढूँढने में मेरे मित्र को दांतों पसीना आ गया। नौकरी ढूँढने में मेरे मित्र को दांतों पसीना आ गया। उन्होंने बहुत मेहनत किया तो दांतों पसीना आ गया। नौकरी ढूँढने में मेरे मित्र को दांत, दांतों पसीना आ गया। हो गया बच्चों। उसके बाद नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। रोमन नंबर छः आप लिखिए। रोमन नंबर सिक्स, नीचे दिए गए, नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क्या है पहला प्रश्न? सभी दरबारी बीरबल से ईर्ष्या क्यों करते थे? जैसे कि आपको पता है, आ, हमने आपको बताया था ये आंसर। सभी दरबारी ने बीरबल से ईर्ष्या क्यों करते थे? बादशाह अकबर बीरबल को बहुत पसंद करते थे, इसलिए सभी दरबारी बीरबल से ईर्ष्या करते थे। बादशाह अकबर बीरबल को बहुत पसंद करते थे, इसलिए सभी दरबारी बीरबल से ईर्ष्या करते थे। लिखिए, बादशाह अकबर बीरबल को बहुत पसंद करते थे, इसलिए सभी दरबारी बीरबल से ईर्ष्या करते थे। और उसके बाद ये वाला प्रश्न भी आप लिखिए। सेकंड, सिपाही के दरवाज़ा खोलने पर क्या हुआ? सिपाही के दरवाज़ा खोलने पर क्या हुआ?
बच्चों, आपने लिख लिया क्वेश्चन। सिपाही के दरवाज़ा खोलने पर क्या हुआ? तो क्या हुआ? सिपाही के दरवाज़ा खोलने से सारे तोते इधर उधर बैठ गए। ठीक है, तो सिपाही के दरवाज़ा खोलने खोलने से, खोलते ही सारे तोते इधर उधर बैठ गए और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। अब लिखिए, दरबारी के, सिपाही के दरवाज़ा खोलते ही सारे तोते इधर उधर बैठ गए और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। लिख लिया बच्चों? तो हमारा classwork ख़त्म हो गया अभी। तो आप जो भी आपने लिखा, पढ़कर और लिखकर प्रैक्टिस कीजिए। धन्यवाद बच्चों।